आप ये देखें 2008 मुंबई एटेक के चार दिन बाद हम लोग अपनी अपनी जिंद्गियों में लौट गए कोई धरना वरना कुछ नी लगा कोई शोर शराबा नहीं हुआ अगर आज मुंबई हुआ होता जंग के दाने पे खड़े होते हम ये फर्क है पहले की हुकूमतों में और मोदी साहब में पाकिस्तान ने हमेशा जंग बंदी आमनों मुझाकरात की बात की वजीर आजम ने कहा कि भारत एक कदम बढ़ाए हम दो बढ़ाने को तियार है भारत कश्मीर में जल्म खतम करें पाकिस्तान हाथ आगे बढ़ाने को तियार है भारत मकमूजा कश्मीर में कैद जो कश्मीरी हैं उनको आज़ाद करें जिनको काले कानून पीडिये के तहट बिला किसी जवास दो सालों के लिए गिरफतार किया जाता है पाकिस्तान कदम बढ़ाने को तियार है भारत कश्मीर से फाज जो जाली उपरेशन करके कश्मीरी नौजवानों का खून बहा रही है उसे बहर निकाले पाकिस्तान हाथ बढ़ाने को तियार है भारत आर्टिकल 370 को खतम करने का गेर कानूनी फैसला वापिस ले पाकिस्तन हाथ बढ़ाने को त्यार है पाकिस्तान ने हमेशा अमन की बात किए पोरी दुनिया जान दिये मक्मूजा कश्मीर पे आपका वेकाईदा कपض़ा है और वेकाईदा नाइनसाफी जुल्म की दास्ताने मारकूम की जाती ही पेर आप लोग पता नहीं क्लिए काल फेल में इतना क्वेब पता नहीं रहते हैं यूकि झाल कि आप की साल ना यूज धले व्हों गारिक पिक लुऑ जाने हैं आपinky जाने हैं कि खुधरादीद उनको देना चाहिए उनकी राए जानने से हाके खुद्रादिय देने से आप लोग क्यों इतना घबराते हैं और बजाद कश्मीर में भी जो चल रहे हैं आपके सामने हैं क्या चाहती है आपकी गर्वर्मेंट क्या चाहते हैं नेरेंदर मोदी क्या एजेंड है उनका जी सबसे पहले तो आपने मुझे प्रोग्राम में दावत दी इसके लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया मैं आपके सवाल का जवाब दूँ उससे पहले मैं ये बता दूँ कि मैंने जानता कि आप मेंसे कितने लोगों ने हिंदुस्तान देखा है मगर मैंने पाकिस्तान और जब मैं पाकिस्तान के लिए मैंने बताया अपने पेरेंट्स को कि लहुर जा रहा हूँ तो वालत साहब तो कह रहे थे ठीक है भई चले जाओ जैसे जारा तरह बाप होते हैं उनको इतनी परवा नहीं होती माँ थोड़ी सी घब रहीं फिर वो दस मिनट बाद मेरे कमरे में आई और उन्होंने आके मुझसे कहा कि बेटा मा तो वहां भी माँ होती होगी मैंने का जी ऐसा ही है ममी तो उनोंने का कि फिर तुम जाओ फिर कोई बात नहीं है तो पाकिस्तान से लोटने के बाद वहां पर जो मैंने वक्त गुजारा उसके बारे में मैंने अपने लोगों को बताया सब मने मुझसे पूछा कि बाई बताओ कैसा है पाकिस्तान तो मैंने ये कहा कि वहाँ पर भी जो माँ है वो भी वही ख्वाब देखती है अपने बच्चों के लिए जो हमारी माँ हमारे लिए देखती है वहाँ भी माँ चाहती है कि उसके बच्चे के पास अच्छा रोजगार हो उसे अच्छी ताल ती कि उसका बच्चा कब तालीम खत्म करके और जहाद पर चला जाएं तो ये हमारे दर्मियान जो मिस्कंसेप्शन्स हैं मैं समझता हूँ पाकिस्तान इसा हाईली मिसंडिस्टूट कंट्री अराउंड दो वर्ल्ड आपने जिस तरह से इंट्रो दिया वहां से बात करना जो है वो बड़ा मुश्किल हो जाता है खास तोर से जब आप चाते हों कि अमन की बात कर रहे हैं कुछ और मुझे ऐसे लगा कि मानो आप गौरी गजनवी अब्दाली सारे ही हमारे उपर ठोक रही हो एक के बाद एक अब आते हैं आपके सवाल के जवाब की तरफ आएंगे मैं आपके तरफ आती हूँ ठीए आप सवाल के जवाब की तरफ आईए का आप अमन की बात कर रहे हैं हमारे प्राइम मिनिस्टर ने बकाइदा बार बार अमन की पेशकश की हम बार बार बात ऐसे करते हैं कि हम अमन की बात करना चाहते हैं हम मसला कश्मीर को भी टेबल पे बैठके हल करना चाहते हैं अमन से कौन दूर भागते हैं इंतिशार पसंद कौन है इतनी गरम दिमाग गरम सोच कौन रखते हैं आपका प्राइम मिनिस्टर नेरिंदर मोदी आपने सवाल पूछ लिया मुझे जवाब इसका मुकमल देने देयां आ प्लीज तो आपने कह दीया कि मोदी साहब नहीं चाहते कि दोनों मुल्कों के दरम्यान अमन हो हो तो मैं आपको यह बता दूं कि हिंदुस्तान की तारीक मोदी साहब से शुरू नहीं होती ہندوستان کی تاریخ उस से पहले की भी है 2019 से पहले का भी एक हندوستان है अतरकाजमी साहब अभी कह रहे थे कि जी एक रीजीम चेंज की जरुड़त है और ये रीजीम से बात नहीं हो सकती फरक शर्फ इतना है फरक सर्फ इतना है कि इस रिजीम ने भी आने के बाद में अपनी तरफ से पाकिस्तान को हो या फिर हमारे यहां पे हुरियत के जो लीडर्स हो उनको रीच आउट करने की कोशिश की है सेद अली गिलानी को मोदी सहाब ने इलेक्ट होने के बिलकुल फौरी तोर पर उन्होंने हलव भी नहीं लिया था उससे पहले उन्होंने अपने दो एमसरी बेजे बादचीत के लिए और उनसे ये कहा कि अगर आप कश्मीर पर कोई हमसे कमिटमेंट चाहते हैं तो हम आपसे बात करने के लिए तयार हैं आएं बैठें ये मोदी सहाब का जेस्चर तब है कि जब उन्होंने ओध भी नहीं ली है अपनी तो गिलानी सहाब बकॉल उनके वो खुद कहते हैं कि मैंने उनकी बात को सीरिसली नहीं लिया और वो इसलिए कि मोदी सहाब का तालुक आरेसस से हैं जैसा कि आपके यबी जो महमान थे अतर काजमी सहाब वो कह रहे थे वो कहते हैं वो इनका तालुक आरेसस से हैं इसलिए मैंने उनकी बात को सीरिसली नहीं लिया कितनी अजीब बात है वो इन्सान जिसका तालुक जमाती इसलामी से हो उसे इस बात पर इतराज है कि सामने वाला RSS से है ये क्या बात हुई देखें जी आपको मैं ये बता दूँ हिंदुस्तान और पाकिस्तान के जो रिष्टे हैं वो अच्छे भी रहे हैं बुरे भी रहे हैं हमने बहुत अच्छा वक्त भी देखा आज बदकिस्मती से जो वक्त है वो मैं समझता हूँ कि मेरे देखने में इतना बुरा वक्त तो कारगिल वार के दौरान भी नहीं था मैं चाहता हूँ कि एक सीरियसनेस हो पाकिस्तान की तरफ से डायलॉग में कोई इंटेंट हो, इशू बेस्ट हो और वो मिनिंग्फुल हो मुझे लिए लगता कि पाकिस्तान के तरफ से जो डायलॉग की पेशकर्श है उनमें ये तीनों चीज़ें है ये मैं, मुझे दस सकेंड और दें आप अपनी बात के लिए आपकी बारी पर मोदी साहब से जब आप कोई भी फरमाईश करते हैं तो उसके पहले ये याद रखें कि मोदी साहब ने आपके प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ साहब को बुलाया अपनी स्वेरिंग इन सर्मनी में वो लहौर भी गए लेकिन उसके बाद क्या हुआ उसके बाद पठान कोट हुआ उसके बाद में उरी हुआ उसके बाद में पुलवामा हुआ आज इंडिया के अंदर एक बहुत ही पॉपुलर सेंटिमेंट है और वो ये है कि यहां के लोगों ने ये कर दिया है कि Talks and Terror cannot go together मैं जब पाकिस्तान आ रहा था तो लोगों ने मुझे से का कि वही हमें पता चले मेरे इलाके के जो लोग है They came to me and they said कि हमने सुना है तुम कल पाकिस्तान जा रहे हो तो मैंने का जी मैं जा रहा हूँ उन्हें का बेटा हमारा एक पेगाम लेते जाना उनसे ये कहना कि अब हमने मार खाना बंद कर दिया है आप ये देखें 2008 मुंबई एटेक के चार दिन बाद हम लोग अपनी अपनी जिंदगियों में लौट गए कोई धरना वरना कुछ नहीं लगा कोई शोर शराबा नहीं हुआ अगर आज मुंबई हुआ होता जंग के धाने पे खड़े होते हम ये फर्क है पहले की हुकूमतों में और मोदी साहब में हम आएं ये रिजूशन के उपर जिसका हवाला पाकिस्तान बार बार देता है बार बार हम पाकिस्तान से ये सुनते है कि ये राइट तू सेल्फ डिटर्मिनेशन की बात वहां पे होती है कहते हैं जी कश्मीलियों को उनका जो है वो राइट मिलना चाहिए कि वो किस तरफ जाना चाहते है यूएन सेकेरिटी काउंसिल का रिजोलूशन 47 है आप उसको अगर पढ़ें तो उसमें तीन बाते लिखी हुई है कि वहां पर राइश उमारी जो होगी वो क्या उसका चार्टन होगा किस तरह से वो होगी पहली शर्त ये है कि पाकिस्तान को अपने यहां से सारी फोर्सेज और सारे जितने भी नॉन कश्मीरी हैं उनको बाहर निकालना होगा सवाल पूछा गया कि पाकिस्तान को ही अपनी फोर्सेज क्यों निकालनी पड़ेंगी तो उसका जवाब यह दिया गया कि पाकिस्तान हैज बिन लेबल्ड एज अन अग्रेसर उन जम्मू और कश्मीर जम्मू कश्मीर के लोग तो अजाद ही थे जी आप ही ने स्टेंड स्टिल अग्रीमेंट साइन किया उनके साथ और आप ही ने उसका वाइलेशन भी किया एर मार्शल अच्गर खान साबने अपनी किताब में और टीवी इंट्रिव्यूज में बहुत बार ये बात कही है जंग चाहे 48 की हो 65 की हो सारी जंगे पाकिस्तान की तरफ से हुई है इसमें कोई शक नहीं है मैं लहूर के पास ही एक गाउं में गया था छोटा जगाउं है लोगों ने मुझसे पूछा कि अरविंद हम मुहबबत चाहते हैं अमन चाहते हिंदोस्तान के साथ तो आप बस ये किश्मीर का ही जो मसला है इसको हल कर दें तो उसके बाद में तो हम एक ही लोग हैं कोई प्रॉब्लम नहीं है वरना फिर वोई होगा जो आज तक होता आया है तो मैंने उनसे पूछा क्या हुआ है आज तक वो कहते हैं वो ये हिंदोस्तान को मुझ की खानी पड़ी है मुझे हरानी हुई आपकी ये बात सुनकर वहां की सिविल सोसाइटी की तुर्व में उन्हें तेन चार आर्टिकल बीबीसी के दिए मैंने का आप ज़र इसे पड़ें कि दुनिया क्या कहती है इन जंगों के बारे में तो उन्होंने का बेटा ये तो अंग्रेजी में है अंग्रेजी तो नहीं पड़ सकते हैं मैंने का कि अपने बच्चों को बुलाएं उन से वो आपको बता देंगे के देनी बेटा यहां तो अंगरेजी कोई नहीं पड़ता है मैंने का फिर मेरी गलती हो गई है वाकई में चारों जंगें आप ही जीते हैं देखें जी कश्मीरियों का सबसे बड़ा जो शिकवा होना चाहिए वो आप लोगों से होना चाहिए वो तो अजादी थे आ ना आप अबाईली हमला करते ना आज यह नौबत यहां आती यूएंज सेक्यूरिटी काउंसिल के जो रिजलूशन है उसमें तीं शाय हैं पर आता हूँ अच्छे मैं चोड़ी सीक बात एड़ करना करेंगे बहुत से लोग ऐसे हैं जो के पड़े लिखे नहीं है जिनका आइक्यू लेवल इतना ज्यादा नहीं है लेकिन जिसना आप लंडन में रहते हैं अतर तो वहां पे बहुत से लोग फर फर अंग्रेजी बोलते हैं क्योंके लांग विज है वो गोरों को बोलता पर अगरी करेंगे लांग्रेजी को किसी की काबलियत यह नहीं को देता हूँ पाकिस्तानी महाशरे में जो सच है वो अंग्रेजी में लिखना कुछ हथ तक पॉसिबल है उर्दू में सच लिखना जो है बेहद मुश्किल है कि ठीक है और यह शायद आपके मुल्की इस्टैबलिश्मेंट को सूट करता है कि अगर जब तक 1995 परसेंट अवाम उर्दू स्पीकिंग है उन्हें अंग्रेजी नहीं आती तो हम अपना बयानियां चला सकते हैं यह जो मर्दी इनको बता दें खेर लेट मी कम टू दर रिजुलूशन नाओ तो जिनको अंग्रेजी आती है वो वो समझ रहे हैं इसे पूछेंगे आज कल जो मोधी के बारें तो पढ़ने आप अप अफ़ार काजमी साहब आप कह रहे थे ना कि मैं आपको सुनूंगा अब सुनने की बारी जाप आपकी है आप अपना वक्त अब गूछे आप अपको अब जरूर सुनेंगे लेकिन आप ऐसी बाते करें अर्वी जिनके अधों सब्सक्राइब हैं चले जी आगे चले आगे जासमी साहब, आगे चलिएगा, प्लिज अगला पॉइंट जरा डिसकस करें, अर्वेल के पाकिजिये पॉइंट तो मुकंबल करने दिए अगे पॉइंटियों का उप्सक्राइटे, अगे चलिएगा, आप बोलें, बोलें, आप, उए अप काउंसिल का रिजुशन पे बात क नौन कश्मीरी को सब को बाहर निकालेगा उसके बाद हिंदुस्तान भी अपनी forces को withdraw करेगा हता कि थोड़ी बहुत force maintain रखेगा वहाँ पे law and order को maintain करने के लिए उससे जदा नहीं उसके बाद international watch agencies की तहत में वहाँ पर referendum होना था तो ना पाकिस्तान ने forces withdraw की और ना ही उसके बाद में जो है वहाँ पे referendum की नौबत आई ना नौमंग टेल था ना रादा नची अब आजाते हैं आगे इसके उपर आपके जो RSS के जो है कि RSS की racist ideology RSS ने ये कर दिया RSS ने वो कर दिया मुझे आप ये बताएं दुनिया भर के अंदर RSS ने कितने terrorist attack किये हैं देखें जी जितने terrorist attack होते हैं sorry to say sorry to say उसमें से ज्यादा तर जो attack होते हैं वो मुसल्मानों की तरफ से होते हैं दुनिया के अंदर 150 से ज्यादा तन्जीमें हैं ये अल-काइदा अल-शबाब बोको हराम अफरीका तक चले जाएं आप तालेबान जैश मोहमद सिपाय सहाबा लश्कर जंगवी ये तमाम जो organizations है इनकी बाबस्तगी जो है इनकी affiliation किस इनकी जो रहे हैं वो कितना कितना दैश्टगर्दों को funding करती है इसमें जसूस भेजे जाते हैं क्यों कुलबोशन कौन है जीता जाकता सबूत है जिन्दा मिसाल है को सिर्वनिया में रहे हैं अर्विंद साथ मिनदे मिन अर्वेड आर्वे अर्वेड़ आप उसमें प्षेम के लोग अकनी परक्राविशन करें अपके ब्लून आ प्ला सबilot करेंघरे हैं प्लीज जरा आप मौका दीजिए, अतर को मौका दीजिए, प्लीज प्लीज, 7-8 मिनट से आप अकेले बोल रहे हैं, इस तरह नहीं चल सकता, आप प्लीज आप बात को समझेए, अतर आपके करफ आ रहे हैं, अपनी बारी में बोलिएगा, जी अतर